ज्ञान प्राप्ति सदा ही समर्पन से होती है ये हम सब जानते हैं किन्तु समर्पन का वास्तविक महत्व क्या है क्या हमने कभी विचार किया मनुष्य का मन सदा ही ज्ञान प्राप्ति में विभिन बाधाओं को उत्पन करता है कभी किसी अन्य विद्यार्थी से इर्शा हो जाती है कभी पढ़ाय होए पाठों पर संदेह जनता है और कभी गुरु द्वारा दिया गया दंड मन को अहंकार से भर देता है नहीं क्या ऐसा नहीं होता न जाने कैसे कैसे विचार मन को भटकाते हैं और मन की इसी अयोग्य स्थिती के कारण हम ज्यान प्राप्त नहीं कर पाते मन की योग्य स्थिती केवल समर्पंड से निर्मित होती है समर्पंड मनुष्य के अहंकार का नाश करता है इर्शा महत्व कांक्षा आदी भावनाओं को दूर कर प्रदय को शांत करता है और मन को एकाग्र करता है वास्तव में ईश्वर की स्रिष्टी में न ज्यान की मर्यादा है, ना ज्यानियों की, गुरु दत्तात्रैने तो गाए और शौन से भी ज्यान प्राप्त कर लिया था अखात विशे ब्रह्म ज्ञानका हो या जीवन के ज्ञानका या गुरुकुल में प्राप्त होने वाले ज्ञानका उसकी प्राप्ती के लिए गुरु से अधिक महत्व है उस गुरु के प्रती हमारा समर्पान क्या ये सत्य नहीं? सते एक मनुस्ट्य के जीवन में ऐसा ख्रण अवश्य आता है जब सारे स्वफ्ण, सारी आशाएं, सारे द्रिश्ट, वस्त हो जाते हैं जीवन के सारे आयोजन ही दिखर जाते हैं एक और धर्ब होता है और दूसरी और सुख्ण किसी को धर्म तंकट हो देगा जब धर्म का वहन ही तंकट हो और धर्म का त्याग ही तुख हो विचार कीजिए कभी किसी इस वजन के विरोध सत्य बोलने का अफ्सर प्राप्त हो जाता है कभी ठीक दर्यद्रता के समय सरस्ता से चोरी करने का मार्ग प्राप्त हो जाता है कभी किसी शक्ति शाली राज नेता या राजा के करमचारी का अधर्म प्रकट हो जाता है कि अधर्म के जीवन में ऐसी घटना बनती ही रहती है अधिक्तर लोग ऐसे किसी कण को धर्म संकट के रूप में जान ही नहीं पाते हैं हमें किसी प्रकार के संघर्ष्टा अनुभव ही नहीं पूता सहजता से सुक्ष्टी और खिचे चले जाते हैं जैसे मक्ती गुड़ की और खिची चली जाती है वास्तव में घर्म संकट टाक्ट इश्वर के निकट जाने का संट होता है कि यदि हम तंघर्षों से भैवीतना सुक्की और आकर्षितना अपने धर्म पर रिड़ रहे हैं तो इश्वर का साक्षातकार दूर नहीं कि भवन से युद करने वाला पत्ता यदि पेड़ से गिरता है तो भी आकास की और उत्ता है कि भवन से दुखने वाली वहीं भूमी पर रह जाती है अर्थाद घर्म संकट से यदि हम संकट को ही टाल दूर दुक तो मिलता है जीवन बढ़ता है कि इन्टू क्या चरित्र नहीं जूटता है क्या आत्मा धरिद्र नहीं हो जाती है क्या आईश्वर से अंतर नहीं हो जाता तो आम विचार की दो वेक्ति जब निकट आते हैं तो एक दूसरे के लिए सीमाएं और मर्यादाएं निर्मित करने का प्रैत्म अवश्चे करते हैं हम यदि सारे संबंधों पर विचार करें तो देखेंगे कि इन सारे संबंधों का अधार यहीं सीमाएं हैं जो हम दूसरों के लिए निर्मित करतें और यदि अंजाने में भी कोई अन्य विक्ति इन सीमाओं को तोड़ता है तो उसी क्षण हमारा हिर्देख प्रोज से भर जाता है इन सीमाओं का वास्तविक रूप क्या है क्या हमने कभी विचार किया पिमाव के ज़ारा हम दूसरे व्यक्ति को निर्णे करने की अनुमती नहीं दे अपना निर्णे उस व्यक्ति पर खोपते अर्खाद किसी की स्वतंत्रता का अस्विकार करते हैं और जब स्वतंत्रता का अफ्विकार किया जाता है तो उसका रिदे दुख से भर जाता है और जब वो सीमाव को तोड़ता है तो हमारा रिदे क्रोज से भर जाता है क्या ऐसा नहीं होता पर यदि एक दूसरे की स्वतंत्रता का सम्मान किया जाए तो किसी मर्यादाओं या सीमाओं की आविशक्ता ही नहीं होती अरफास जिस प्रकार स्विकार किसी संबंध का दे है क्या वैसे ही स्वतंत्रता किसी संबंध की आत्मा नहीं को एन विचार की सबके जीवन में ऐसा प्रसंग अवश्य आता है कि सत्य कहने का मिश्चे होता है रिवे में किन्तु मुख से सत्य निकल नहीं पाता कोई भए मन को घेर लेता है किसी घटना अथ्वा प्रसंग के बारे में बात करना या फिर स्वयम से कोई भूल हो जाए उसके बारे में कुछ बोलना क्या ये सकते हैं? नहीं ये तो केवल तथ्य है अर्थात जैसा हुआता वैसा केवल बोल देना समाने सी बात किन्तु कभी कभी उस तथ्य को बोलते हुए भी भय लगता है कदाचित किसी दूसरे की भावनाओं का विचार आता है मन्त। दूसरे को दुख होगा ये भय भी शब्दों को रोपता है तो ये सत्य क्या है? क्या हमने कभी विचार किया है? जब भय रहते हुए भी कोई तथ्य बोलता है तो वो सत्य कहलाता है वास्तव में सत्य कुछ और नहीं केवल निर्भायता का दूसरा नाम है और निर्भाय होने का कोई समय नहीं होता क्योंकि निर्भायता आत्मा का स्वभाव है अर्थाज क्या प्रते एक्षण सत्य बोलने का ख्षण नहीं होता स्वयम विचार कीजी शेश्चता का क्या अर्थ है? शेश्चता का अर्थ है दूसरों से अधिक ग्यान प्राप्त करना अर्थात मुल्ले इस बात का नहीं कि स्वयम कितना ग्यान प्राप्त किया मूल्ले इस बात का है कि प्राप्त किया हुआ ग्यान अन्ने लोगों से कितना आधिक है अर्ठात शेष्टतां की इक्छा ग्यान-प्राप्ति को भी एक स्पर्धा बना देती है और स्पर्धा में वजय अंतिमकभ होती है कुछ समय के लिए तो श्रेष्ट बना जा सकता है किन्तु सदा के लिए कोई श्रेष्ट नहीं रह पाता फिर वही असंतोश, तीडा और संघर्ष जन्म लेता है किन्तु श्रेष्ट बनने के बदले यदि उत्तम बनने का प्रेत्न करें तो क्या होगा? उत्तम का अर्थ है कि जितना प्राप्ठ करने योग्य है वो सब प्राप्ठ करना किसी से अधिक पाने की इच्छा से नहीं मात्र, आत्मा की त्रिप्ती हे तो कुछ प्राप्ठ करना उत्तम के मार्ग पर किसी अन्यस सिस्परधा नहीं होती स्वैम अपने आप से स्परधा होती है अर्थात उत्तम बनने का प्रेत्न करने वाले को देर अबेर सारा ज्यान प्राक्थ हो जाता है बिना प्रेत्न के ही वो श्रेष्ट बन जाता है किन्तु जो श्रेष्ट बनने का प्रेत्न करता है वो श्रेष्ट बने या ना बने उत्तम कभी नहीं बन पाता जखनों और पूर्व अभातों के अधार पर हम भविष्चे के सुख दुख की कलपना करते हैं भविष्चे के दुख का कारण धूर करने के लिए हम आज योजना बनाते हैं किन्तु कल के संकट को आज निर्मूर करने से हमें लाप मिलता है या आनी पहुचती है ये प्रश्ट हम कभी नहीं करते हैं सक्थे तो ये है कि संकट और उसका निवारन ताथ जन से रेक्टी के लिए धी और प्रिष्टी के लिए भी नहीं आप अपने भूतकाल का स्वरण कीजिए ये तिहास को देखें आप तुरंथ ही ये जान पाएंगे कि जब जब संकट आता है तब तब उसका निवारन करने वारी शक्ती भी जन लेती यही तो जगत का चलन है वस्तत संकट ही शक्ती के चन का कारण है प्रतेक वेक्टी जब संकट से निकलता है तो एक पद आगे बढ़ा होता है अधिक चमगता है आत्म विश्वास्त ते अधिक भरा होता है ना केवल अपने लिए अब तु विश्व के लिए भी किएज़ते नहीं कि वास्तव में कि संक्टट का जन में है एक अफसर का जन अपने आपको बदलने का अपने विचारों को उचाई पर करने का अपनी आत्मा को बल्वान और ग्यान मंदित बनाने जो इसे को जन कर पाता है वो तो स्वय में संकट है विश्व के लिए विचार कीजिए कभी कभी कोई घटना मनुष्य के जीवन की सारी योजनाओं को तोड़ देती और मनुष्य उस आगहाद को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है पर क्या भविश्य मनुष्य की योजनाओं के आधार पर नर्मित होते हैं इस प्रकार किसी उचे परवत पर स्थर्व प्रथम चड़ने वाला उस परवत की तलाई में बैठकर जो योजना बनाता है क्या वही योजना उसे उस परवत की चोटी तक पहुंचाती है यह नहीं वास्तव ने। वह जैसे जैसे उपड़ता है वैसे वैसे उसे नई नई चुनौथियां नई नई विडम बनाए नई अव्रोध मिलते हैं। सते इक पत पर वो अपने अगले पत का निड़ने करता है, सते इक पत पर उसे अपनी योजनाओं को बदलना पड़ता है, कहीं पुरानी योजना उसे खाई में न ढखे ले, वो परवत को अपने योग्ये नहीं बना पाता, येवल स्वेम को परवत के योग्ये बना सकता है, क्या जीवन के साथ भी ऐसा ही नहीं जब मनुष्य जीवन में किसी एक चुनौती को एक अवरोध को अपने जीवन का केंद्र मान लेता है अपने जीवन की गति को ही रोग देता है तो वो अपने जीवन में सफल नहीं बन पाता और ना ही सुख और स्टान की प्राप कर पाता अर्थार जीवन को अपने योग्य बनाने के बदले स्वैम अपने को जीवन के योग्य बनाना ही टफलता और सुक्ता एक मात्रमार्ग नहीं स्वैम विचार कीजे जीवन का हर शन निर्णे का शन होता है प्रतेक पद पर दूसरे पद के विशे में कोई निर्णे करना ही पड़ता है और निर्णे निर्णे अपना प्रभाव छोड़ जाता है आज किये गए निर्णे भविश्य में सुख अत्वा दुख निर्मित करते हैं ना केवल अपने लिए अपने परिवार के लिए आने वाली पीडियों के लिए भी जब कोई दुविधा सामने आती है तो मन व्याकुल हो जाता है अनिश्चय से भर जाता है निड़ने का वोक्षण युद बन जाता है और मन बन जाता है युद भूमी अधिक्तर निड़ने हम दुविधा का उपाय करने के लिए ने केवल मन को चान्त करने के लिए लेते हैं, पर क्या कोई दोड़ते हुए भोजन कर सकता है? नहीं, तो क्या युद्ध से जूचता हुआ मन कोई योग्य निर्ने ले पाएगा? वास्तव में शान्त मन से जब कोई निर्णे करता है तो अपने लिए सुखत भविश्य बनाता है किन्तु अपने मन को शान्त करने के लिए जब कोई निर्णे करता है तो वो विक्ती भविश्य में अपने लिए काटो भरा व्रिक्ष लगाता है स्वयम विचार कीजिएगा जीवन ने आने वाले संघर्षों के लिए जब मनुष्य स्वयम को योग्य नहीं मानता जब उसे अपने ही बल पर विश्वास नहीं रहता तब वो सब गुणों को त्याग कर दुरगुणों को अपनाता है मनुष्य के जीवन में दुर्जंता जन ही तब लेती है जब उसके अंतर में आत्म विश्वास नहीं होता आत्म विश्वास ही अच्छाई को धारण करता है यह आत्म विश्वास है क्या जब मनुष्य ये मानता है कि जीवन का संगर्ष उसे दुर्बर बनाता है तो उसे अपने उपर विश्वास नहीं रहता वो संगर्ष के पार जाने के बदले संगर्ष से छूटने के उपाए ढूणने लगता किन्तु जब वो ये समझता है कि ये संगर्ष उसे अधिक शक्ति शाली बनाते हैं ठीक जैसे व्यायाम करने से देह की शक्ति बढ़ती तो प्रतेइक संगर्ष के साथ उसका उत्साह बढ़ता है अर्थात आतों विश्वास और कुछ भी नहीं मन की स्थिति जीवन को देखने का दृष्टी कोण मात रह और जीवन का दृष्टी कोण तो मनुष्य के अपने वश्च में होता है स्वयम विचार कीजे पिता सदा ही अपने संतान के सुक की कामना करते उनके भविश्य की चिंता करते रहते इसी कारण वर्ष सदा ही अपने संतानों के भविश्य का मार्ग स्वयम निश्चित करने का प्रैट्न करते रहते जिस मार्क पर पिता स्वेम चला है जिस मार्क के कंकर पत्थर को स्वेम देखा है मार्क की छाया, मार्क की धूब को स्वेम जाना है उसी मार्क पर उसका फुत्र भी चले यही इक्षा रहती है हर पिता है निसन देख, उत्तम भावना है यह किन्तु तीन प्रश्णों के उपर विचार करना हम भूली जाते कौन से प्रश्ण? प्रधम प्रश्ण क्या समय के साथ प्रतेक मार्ग बदल नहीं जाते? क्या समय सदा ही नई चुनाथियों को लेकर नहीं आता? तो फिर बीते हुए समय के अनुभव नई पीड़ी को किस प्रकार लाब दे सकते हैं? दूसरा प्रश्ण क्या प्रतेक संतान अपने माता-पिता की छवी होता है? हाँ संतानों को संसकार तो अवश्य माता-पिता देते हैं किन्तु हीतर की शंता हीतर की शंता तो इश्वर देते तो जिस मार्क पर पिता को सफलता मिली है विश्वास है कि उसी मार्क पर उसकी संतानों को भी सफलता और सुख प्राप्थ होगा तीसरा प्रश क्या जीवन के संघर्ष और चुनोतियां लापकारी नहीं होती क्या प्रतेक नया प्रश्ण एक नय उत्तर का द्वार नहीं खोलता तो फिर संतानों को नय नय प्रश्णों संघर्षों और चुनोतियों से दूर रखना ये उनके लिए लाप करना कहलाएगा या आनी पहुँचाना अधार जिस प्रकार संतान के भविष्य का निर्मान करने के बदले उसके चरित्र का निर्मान करना श्रेष्ट है वैसे ही संतानों के जीवन का मार्ग निश्चित करने के बदले उन्हें नई संगर्षों के साथ जूजने के लिए मनों बल वज्ञान देना अधिक लाबदायक नहीं होगा वह इम विचार कीजे मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता क्या होती है सूचि, धन, प्रेम, अहंकार मनुष्य की सबसे बड़ी दुर्बलता होती है उसके रहस से चाहे आप कितने भी शक्तिशाली क्यूं ना हो, कितने भी प्रबल क्यूं ना हो परंतु उसके रहस से उसके नाश की चाभी होती है इसलिए यदि प्रबल रहना है चक्पिशाली रहना है समर्थ रहना है तो अपने रहस्य को किसी को भी ना बताए ना मित्र को और ना ही शत्रू को चुकि समय पढ़ने पर कब कौन शत्रू हो जाए ऐसा कहना संभव नहीं विभीशन को रावण के अमरित कुंड का ग्यात था इसलिए प्रभुश्री राम रावण का वद करने में सभल हो सके इसलिए उचित यही है कि आप अपने रहस्य को स्वयम तक ही सीमित रखे झाल